Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहाँ।
नमस्कार, ये है Aaj Tak Radio का डेली podcast Corona Coverage. मेरा नाम ख़ुशबू है। इस podcast सीरीज में मैं लेकर आती हूँ दुनिया भर की कोरोना से जुड़ी अपडेट्स। कहाँ क्या नई स्टडी हुई है, कहाँ कोरोना के मरीज घटे हैं, बढ़े हैं, वैक्सीन और वैक्सीनेशन में क्या नए नए अपडेट्स हैं, इस बीमारी की रोकथाम के लिए दुनिया में किस कोने में क्या कोशिशें जारी हैं, ये सब कुछ आपको मिलेगा। आज के Corona Coverage में मैं आपको बताऊंगी कि क्यों खून पतला करने वाली दवाइयां लेने वाले लोगों को कोवैक्सीन की वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए। फिर दुनिया भर में कब तक सभी को वैक्सीन लग जाएगी, किस देश के नागरिकों को वैक्सीन मिलने में अभी वक्त लगेगा और क्या 80% लोगों को वैक्सीन लगा दी जाएगी तो इस महामारी से हमें छुटकारा मिल जाएगा। और अंत में आपकी मुलाकात एक वैक्सीन लगवाने वाले नर्सिंग ऑफिसर से करवाऊंगी और सुनेंगे उनके वैक्सीनेशन को लेकर अनुभव कैसा रहा। इन सब पर विस्तार से करेंगे बात, लेकिन सबसे पहले देश दुनिया से आई कोरोना अपडेट्स पर नजर डाल लेते हैं। कोरोना वैक्सीन लेने के बाद बीते दिन ओडिशा के एक 27 साल के स्वास्थ्यकर्मी की मौत हो गई है, जबकि राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने कहा है कि उसकी मौत वैक्सीनेशन से संबंधित नहीं है। देश में कोरोना वैक्सीनेशन ड्राइव तेजी से चल रहा है और अब तक देश भर में साढ़े बीस लाख से ज्यादा स्वास्थ्यकर्मियों को वैक्सीन दी जा चुकी है। वहीं बीते दिन वैक्सीन के बाद गंभीर साइड इफेक्ट्स के छह केस रिपोर्ट हुए हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामलों की संख्या 10 करोड़ के पार पहुंच गई है। वहीं इस महामारी से दुनिया भर में इक्कीस लाख छप्पन हजार आठ सौ पचास लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। हालांकि भारत में कोरोना के मामलों में तेजी से कमी आई है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के बारह हजार छह सौ उनासी नए केस सामने आए हैं। वहीं एक सौ सैंतीस लोगों की मौत हुई है। आपको बता दें कि देश में अब एक्टिव केसेस की संख्या एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ अंठानवे है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया एक हफ्ते में सऊदी अरब को तीन सौ तिरासी रुपये प्रति डोज की कीमत पर एस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की 30 लाख डोज की आपूर्ति करेगा। डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन मरीजों के इलाज को लेकर नया चिकित्सा परामर्श जारी किया है। इनमें वो मरीज भी शामिल हैं जिनमें ठीक होने के बाद भी लगातार सिम्टम्स नजर आ रहे हैं। परामर्श में घर में मरीजों को पल्स ऑक्सीमीटर का इस्तेमाल और लो डोज एंटीकोआगुलेंट का इस्तेमाल की सलाह दी गई है। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा ने बीते दिन कहा है कि अमीर देश कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव के लिए वैक्सीन की जमाखोरी कर रहे हैं। राष्ट्रपति ने ये भी कहा कि दुनिया के अमीर देशों ने उत्पादकों से बड़ी मात्रा में वैक्सीन की खुराकें ले ली हैं और कुछ देशों ने तो अपनी जनसंख्या की ज़रूरत से चार गुना ज़्यादा मात्रा में वैक्सीन लिए हैं।
तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की पहली कहानी से। National non communicable disease monitoring survey 2017-18 ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि 17.4 फ़ीसदी भारतीय एस्पिरिन लेते हैं। ये खून पतला करने के लिए लिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका कोरोना से क्या लेना देना है? इसका कोरोना वैक्सीन से लेना देना है। वो बात यह है कि कोवैक्सीन की तरफ़ से हफ्तों पहले एक फैक्ट शीट जारी की गई थी, जिसमें लिखा था कि जो लोग ब्लड थिनर्स यानी खून पतला करने वाली दवाई लेते हैं, उन्हें कोवैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। हालाँकि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ़ इंडिया की वैक्सीन कोविशील्ड के फैक्ट शीट में ये बात सीधे तौर पर नहीं कही गई है, लेकिन ये ज़रूर कहा गया है कि जो भी इस तरह की दवाइयाँ लेते हैं, उन्हें अपने फिजिशियन से एडवांस में एडवाइस ले लेनी चाहिए। अब इन वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स की फैक्ट शीट ने डॉक्टर को कंफ्यूज कर दिया है। डॉक्टर्स का कहना है कि ऐसे तो कई मरीज़ हैं जिन्हें हार्ट की बीमारी है या कोई और बीमारी है जिनमें उन्हें एंटी प्लेटलेट्स ड्रग दिए जाते हैं। तो जब इन लोगों को वैक्सीन लगेगी ही नहीं तो किसे लगाएँ भला? मैंने Ujala Cygnus group of hospital के founder and director Sachin Bajaj से बात की। डॉक्टर, ब्लड थिनिंग जो है वो किस तरह से वैक्सीनेशन में बाधा बन सकता है? किस तरह के कॉम्प्लिकेशंस आती हैं जब ब्लड थिनिंग लेने वाले लोगों को वैक्सीन दिया जाता है?
देखिए, वैक्सीन एक इंट्रामस्क्यूलर इंजेक्शन है, यानी कि ये मसल में लगता है अंदर, तो उससे डेफिनेटली कुछ छोटी चोट तो हमें लग सकती है। और एक पॉसिबल उसका साइड इफ़ेक्ट है कि वहाँ वैक्सीन इंजेक्शन साइट पर एक हीमाटोमा बन सकता है, यानी हीमाटोमा मतलब एक ब्लड का कलेक्शन, कि अगर आप किसी भी छोटी मोटी नस को अगर सुई लग जाए तो वहाँ से खून रिस सकता है और इकट्ठा हो सकता है। पर ये एक बहुत माइनर साइड इफ़ेक्ट माना जाता है और जिनको ऑब्वियसली ब्लड थिनर जो ले रहे हैं, खून पतला करने की दवाई ले रहे हैं, उनका खून थोड़ा ज़्यादा बहेगा तो हीमाटोमा का साइज़ थोड़ा सा बड़ा हो सकता है। बट इसको ये कहना कि ये लोग बिल्कुल वैक्सीन ना ही लें, आ, मेरे ख्याल से कोवैक्सीन के मेकर्स की तरफ़ से आ, थोड़ा ओवर प्रिकॉशन है। आ, मेरे हिसाब से और जितने भी डॉक्टर्स से मैंने बात की है उन सबके हिसाब से ही ऐसा हमारी तरफ़ से रिकमेंडेशन नहीं है, आ, क्योंकि काफ़ी सारे डॉक्टर्स शुरू में ले भी चुके हैं ये वैक्सीन जब तक ये फैक्ट शीट नहीं आई थी। पर अब ऑब्वियसली बाकी सरकारी हॉस्पिटल्स में ब्लड थिनर्स पर अगर कोई पेशेंट है तो उसको मना करा जा रहा है इस वैक्सीन के लिए, क्योंकि इसमें सिर्फ़ एक ही है कि आपको एक हीमाटोमा यानी ब्लड कलेक्शन हो सकता है जहाँ पर इंजेक्शन लगे वहाँ पर।
डॉक्टर जिन्हें हम वैक्सीन के लिए सिलेक्ट कर रहे हैं, उनकी मेडिकल हिस्ट्री चेक की जा रही है, किस बेसिस पर होता है?
देखिए, प्रायोरिटाइज डेफिनेटली उनको किया जा रहा है जिनको कोमोर्बिडिटीज हैं, जैसे डायबिटीज, हार्ट डिजीज, Blood pressure, cancer disease, kidney disease, उनको डेफिनेटली गवर्नमेंट ने प्रायोरिटाइज किया है कि उनको पहले लगाई जाएगी। पर आप ये देखिए कि ब्लड थिनर्स वैसे भी एक तो बहुत कॉमन सी टर्म है ब्लड थिनर्स। साइंटिफिकली हम लोग ब्लड थिनर्स नामक कोई टर्म यूज नहीं करते हैं, तो ब्लड थिनर्स में आप एंटीप्लेटलेट ड्रग्स भी ले सकते हैं, जैसे एस्प्रिन और एंटीकोगुलेंट्स भी ले सकते हैं। तो एंटीप्लेटलेट ड्रग्स तो जितने भी ये कोमोर्बिडिटीज वाले लोग हैं, चाहे डायबिटीज हो, चाहे हार्ट डिजीज हो या आ, कोई और ऐसी प्रॉब्लम बड़ी हो, तो उसमें ज्यादातर लोगों को एस्प्रिन की दवाई चल ही रही होगी। तो इस फैक्ट शीट की वजह से ऐसा हो सकता है कि जिनको हम प्रायोरिटाइज करना चाह रहे थे उन्हीं लोगों को वैक्सीन ना मिल पाए, जो कि डिजायरेबल नहीं है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस फैक्ट शीट को डेफिनेटली भारत बायोटेक को रिकंसिडर करना चाहिए।
अब जब तक मैन्युफैक्चरर्स इस बात की क्लैरिटी नहीं करते हैं, तब तक तो जो वैक्सीन लेने जा रहे हैं उन्हें क्या सावधानियाँ बरतनी हैं?
देखिए, कोविशील्ड में तो वैसे भी ये कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है ब्लड थिनर्स की, अगर आप खा रहे हैं तो आप वैक्सीन नहीं ले सकते, ऐसा नहीं है कोविशील्ड में, और ज्यादातर डोजेज अभी कोविशील्ड की ही मिल रही हैं, तो आ, कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है। लेकिन आप जरूर अपने डॉक्टर से बात करें जब भी आपका वैक्सीन लगवाने का टाइम आए, तो डॉक्टर से जरूर डिस्कस करें, डॉक्टर से बात करें, उनको अपना पूरा डिटेल हिस्ट्री बताएँ और उसके बाद वैक्सीन लगवाने जाएँ। और जब वैक्सीन लगवा भी रहे हो तो वहाँ पर जो लोग वैक्सीन लगा रहे हैं उनको भी अवश्य बताएँ कि आप क्या-क्या दवाई खा रहे हैं और क्या-क्या आपको किसी चीज से अगर कोई एलर्जी है या कोई पहले कोई ऐसी प्रॉब्लम हुई है तो वो भी जरूर बताएँ वहाँ पर वैक्सीनेटर्स को।
शुक्रिया डॉक्टर। जिस तेज़ी से वैक्सीन बनी है उससे महामारी के जल्द ख़त्म होने की आशा भी जग गई है, लेकिन इसमें जो पेंच अटका पड़ा हुआ है वो है कि आखिर पूरी दुनिया में वैक्सीन कब तक सभी को लग जाएगी। किसी देश की आबादी बहुत बड़ी है तो किसी देश के पास उतने रिसोर्सेज नहीं हैं कि वो वैक्सीन का खर्चा उठा सके। अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन और प्रोडक्शन ही एक बहुत बड़ा पेंच है जिसकी वजह से वैक्सीन को इस दुनिया के हर एक नागरिक तक पहुँचने में वक्त लगेगा। एक रिपोर्ट आई है जिसमें अनुमान लगाया गया है कि कब तक इस देश को वैक्सीन लग पाएगी, और एक बात ये भी कि क्या सभी को वैक्सीन देने की ज़रूरत पड़ने वाली है या सिर्फ कुछ लोगों को ही लगा देने से इस महामारी से हम जीत पाएँगे। भारत के कॉन्टेक्स्ट में ये कब तक पूरा हो जाएगा, हमारे सहयोगी प्रतीक वाघमारे से मैंने पूछा, जिन्होंने इस पर पूरा रिसर्च किया है। तो प्रतीक, बताइए सबसे पहले तो यही कि दुनिया में कौन से देशों को कब कब वैक्सीन लग जाने का अनुमान है इस रिपोर्ट में?
देखिए ख़ुशबू, एक स्टडी के मुताबिक ये बताया गया है कि भारत और चीन में जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो 2022 के आखिर तक खिंच सकता है, क्योंकि इन दो देशों की पॉपुलेशन आप देखें तो आप जानते ही हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी इन्हीं दो देशों में है। और देखिए, वैक्सीन नेशनलिज्म पर हमने विस्तार से पहले कई चर्चाएँ की है और अब चीज़ें देखने को भी मिल रही है। वैक्सीन के अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर भी चिंताएँ बनी है। अमेरिका की बात करें तो जहाँ पर वैक्सीनेशन प्रोग्राम ऑलरेडी जारी है, अब वहाँ के राष्ट्रपति जो बाइडन ने एडिशनल 20 करोड़ वैक्सीन के डोजेस फाइजर और मॉडर्ना से सिक्योर कर लिए हैं, जो इस गर्मी के मौसम तक उन्हें मिल जाएँगे। यूरोप में खुशबू ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन के सप्लाई में देरी की वजह से यूरोपियन यूनियन ने यह तय किया है कि वो अब वैक्सीन के एक्सपोर्ट पर रोक लगा देंगे, यानी जिन देशों तक वैक्सीन पहुँचाने का वादा यूरोपियन यूनियन ने किया है वहाँ वैक्सीन अब शायद नहीं पहुँच पाएगी। वहीं खुशबू इस स्टडी में यह भी बताया गया है कि 2023 से पहले पिचासी गरीब देशों में बड़े स्तर पर वैक्सीनेशन प्रोग्राम शुरू होने की संभावनाएँ बहुत ही ज़्यादा कम है। इसमें अफ्रीका के देश हैं और एशिया के कई गरीब देश शामिल हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि डब्ल्यू एच ओ इन तक वैक्सीन पहुंचाएगा, तो बिल्कुल डब्ल्यू एच ओ के पास एक स्कीम है जो गरीब देशों तक वैक्सीन पहुंचाएगी, लेकिन वैक्सीन की डिलीवरी में ही देरी है और अमीर देशों को वैक्सीन पहले मिल रही है, जिस वजह से इन देशों तक, ये गरीब देशों तक वैक्सीन पहुंचना बहुत मुश्किल है।
प्रतीक, एक बात मुझे और पूछनी थी कि हमें पूरी जनसंख्या को वैक्सीनेट करने की ज़रूरत नहीं है, इसको लेकर आपने क्या पढ़ा और क्या समझा है?
बिल्कुल खुशबू, बात है हर्ड इम्यूनिटी को अचीव करने की। अब या तो आप इन्फेक्ट होकर हर्ड इम्यूनिटी अचीव करें या फिर वैक्सीनेट कर, तो आपको ज़रूरत ही नहीं है कि सौ फ़ीसदी लोगों को वैक्सीनेट किया जाए। पचास परसेंट से अस्सी परसेंट पॉपुलेशन को भी अगर वैक्सीनेट कर दिया जाएगा तो हर्ड इम्यूनिटी को आसानी से अचीव किया जा सकता है। और हमारे देश भारत में भी शुरुआत में जो आईसीएमआर है वो ये बात कह चुका है कि हर एक को सरकार वैक्सीनेट नहीं करने वाली। पॉपुलेशन के एक हिस्से को वैक्सीनेट करने से कोरोना की जो ट्रांसमिशन chain है उसे तोड़ा जा सकेगा, जिससे कि सौ फीसदी लोगों को वैक्सीनेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और खुशबू, मैं इसमें एक और बात जोड़ना चाहूँगा कि सभी को वैक्सीनेट कर कुछ ज़्यादा हासिल होने भी नहीं वाला। अगर हर एक को वैक्सीनेट करने जाएँगे तो साइड इफ़ेक्ट्स का लोगों को सामना करना पड़ेगा। भले ही वैक्सीन ये अप्रूव्ड है, सरकार ने इसे बड़ी सोच समझ कर क्लिनिकल ट्रायल्स के बाद अप्रूव किया है, लेकिन मामूली साइड इफ़ेक्ट्स तो हमें भारत और अन्य देशों में देखने को मिल ही रहे हैं। इसलिए होना ये चाहिए कि जो लोग इन्फेक्ट हो चुके हैं उनमें तो एंटीबॉडीज़ ऑलरेडी जनरेटेड होगी और बाकियों का एंटीबॉडी टेस्ट होना चाहिए। जिनमें एंटीबॉडीज़ नहीं है केवल उन्हें ही, और जो हायर रिस्क पर है उन्हें ही कोरोना की वैक्सीन दी जानी चाहिए। और यूँ भी खुशबू, भारत में तो कई लोगों में इम्यूनिटी डेवलप्ड हो चुकी होगी। हम कई सारे सेरो सर्वेज में देख चुके हैं कि 50 फ़ीसदी से ज़्यादा लोगों में एंटीबॉडी की मात्रा मिली है। इसलिए वैक्सीनेशन का प्लान इस तरह से बने कि हम वैक्सीन उन्हें ही दें जिन्हें वाकई में उसकी ज़रूरत है।
तो ये थे प्रतीक जिनसे मेरी बातचीत आपने सुनी। शुक्रिया प्रतीक इस पर डिटेल में बताने के लिए। फ़िलहाल वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद लौटेंगे तो आपकी मुलाकात करवाऊँगी एक नर्सिंग ऑफिसर से जिन्होंने वैक्सीन लगवाई है।
आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
Aaj Tak Radio अब सुनिए आज तक की मोबाइल एप्लीकेशन पर भी। प्ले स्टोर से आज तक की मोबाइल ऐप डाउनलोड करें। ऐप में आपको सबसे ऊपर राइट साइड में तीन आइकन दिखेंगे। उनमें से एक जो सबसे बीच में है, वो है Aaj Tak Radio का आइकन। तो उसे उंगली से जरा सा छू दीजिए और खुल जाएगा हमारा पिटारा, जिसमें क्या है? न्यूज़ तो हर जगह है, पर हमारे यहाँ न्यूज़ है सही कॉन्टेक्स्ट के साथ। खबर तो आ गई, पर खबर से आगे की बात क्या है? उसका एनालिसिस आपको हमारे यहाँ मिलेगा और इस ठिकाने पर सिर्फ़ खबरें ही नहीं हैं। ज्ञान की बातें हैं, मज़ेदार किस्से हैं, बतकही है और और भी बहुत कुछ है, जिसका स्वाद लेने के लिए इस गली के चक्कर लगाते रहें। Aaj Tak Radio कहते हैं इसे, सुनता है सारा जहाँ।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio का ये डेली podcast Corona Coverage मेरे यानी खुशबू के साथ। आज आपको राजश्री से मिलवाती हूँ। ये उमा शंकर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के इमरजेंसी वार्ड में नर्सिंग ऑफिसर है। आपको अगर वैक्सीन लगने के प्रोसेस को समझना है तो ये आपको बखूबी बताएँगी। अगर वैक्सीन से थोड़ा भी डर है तो ये दूर भी करेंगी। इनका तो यही कहना है कि अगर मौका मिल रहा है तो वैक्सीन ज़रूर लगवाएँ। हमारे सहयोगी श्रुतिका ने इनसे बात की है, सुनिए।
आपको अभी कोई साइड इफ़ेक्ट है वैक्सीन लगवाने के बाद में, किसी भी तरीके की थकान है?
नहीं हमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। उस दिन भी और अब आज भी अभी तक फ़िलहाल तो हम लोग तो इमरजेंसी में मेरी ड्यूटी है कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे।
मतलब आपको कुछ भी थकान भी नहीं हुई वैक्सीन लगवाने के बाद?
जी नहीं जी नहीं जी नहीं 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 ऐसा कुछ मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई।
अच्छा जब आप वैक्सीन लगवाने के लिए गए थे वहाँ पर तो उस वक़्त वहाँ कैसा माहौल था?
हमारे यहाँ बहुत ही अच्छा मेरे सी एम एस सर ने इतना अच्छा और सब लोगों ने मिलके इतना बढ़िया वहाँ पे लग रहा था ऐसा लग नहीं रहा था कि हम लोग वैक्सीनेशन के लिए आए हैं।
जी।
बहुत ही अच्छा हम लोगों को मतलब welcome किया गया फ्लावर से welcome किया गया स्टाफ थे जो सर लोग भी थे सबने मतलब A to Z even guard से लेके अंदर तक जितना भी स्टाफ था सब लोगों ने बहुत अच्छे से हम लोगों को welcome किया। ऑब्जर्वेशन मतलब पूरा कोई प्रॉब्लम नहीं हुई हम लोगों को। बहुत अच्छे से एंटरटेन किया गया था।
खुशी का माहौल कह सकते हैं ऐसे कि खुशी थी वहाँ पर बहुत ज़्यादा।
बहुत अच्छा बहुत अच्छा लग ही नहीं रहा था ऐसा फील ही नहीं हो रहा था कि हम लोग वैक्सीन लगवाने आए हैं।
ये एक कोरोना से जंग में जीत की शुरुआत है।
मतलब इतना कोई वो नहीं था बहुत अच्छा।
जी हाँ बिल्कुल बहुत अच्छी शुरुआत है। इस इसमें हम लोगों ने बहुत अपनों को खोया, सब खोया तो ये एक बहुत अच्छी शुरुआत है। बहुत खुशी की बात है कि अब हम जीत की ओर अग्रसर हो रहे हैं।
जी, क्या कुछ प्रोसीजर रहा था रजिस्ट्रेशन का जब आपने कराया था रजिस्टर या हॉस्पिटल की तरफ से किस तरीके का रहा था कि आप सबसे पहले क्योंकि 16 तारीख को ही वैक्सीन लग गई, तो क्या कुछ स्टेप्स दिए गए थे?
जी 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 जी। जी जी जी। एक्चुअली में नहीं, ये हम लोग का तो पोर्टल से ही गया था, ये तो हम लोग को इन्फॉर्मेशन आई थी, एसएमएस भी आया था और हमको तो फिफ्टीन की शाम को मैसेज भी आया और हमारे स्टाफ जो भी ड्यूटी उन लोगों को तो लिस्ट में जिनको ज़िम्मेदारी गई थी तो उन्होंने मुझे शाम को फ़ोन करके बताया कि कॉन्ग्रेचुलेशन आपकी लिस्ट में आप लोगों का नाम है, आपका नाम है तो आपको कल आना है। मुझे टाइम भी दिया गया था कि इतने बजे से इतने बजे तक आना। तो हम लोग का तो पूरा रजिस्ट्रेशन वहीं ऑलरेडी हो चुका था। फिर जब हम गए थे दूसरे दिन वैक्सीनेशन के लिए तो आईडी वगैरह ली गई थी हम लोगों से, फिर ऊपर वेटिंग एरिया में वेट करके जो भी हम लोगों को कार्ड दिया गया उसमें अपना नाम वगैरह सब लिखना था और उसके बाद फिर हम वेट वेटिंग एरिया से हम लोग अपना क्यू एफ हो गए थे उसके वैक्सीनेशन के लिए।
तो मतलब पूरी जानकारी आपको अच्छे से बताई गई थी। अब
जी जी हाँ हम लोगों को पूरा इन्फॉर्मेशन दिया गया था।
तो कोई भी ये भी आपसे पूछा गया होगा कि आपको कोई एलर्जी तो नहीं है या कोई पहले से कोई बीमारी तो नहीं है, ये भी जानकारी ली गई थी क्या?
हाँ जी जी, ये सब पूछा जाता है क्योंकि कुछ इसमें कुछ लोगों के लिए वो है ना, जैसे लैक्टेटिंग मदर्स हैं, ये छोटे वैसी है, ये प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं, उनके लिए थोड़ा सा वो था। बाकी अगर कोई पे कुछ किसी को किसी को क्वेरी होती है ना कि हम डायबिटिक हैं या हमारी ये प्रॉब्लम है, हमारे हार्ट की मेडिसिन चल रही है, हाइपरटेंशन है, तो उनको सबको वो सेटिस्फाई कर रहे थे कि ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ले सकते हो।
मतलब डायबिटिक वालों को और हाइपरटेंशन वालों को भी वो वैक्सीन दे रहे थे?
हाँ दे रहे थे, ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है ना इसमें, ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
हम्म।
आपको बस प्रिकॉशन, अगर कुछ प्रॉब्लम, कुछ एलर्जी होती है, किसी किसी को कुछ प्रॉब्लम है तो वो इसीलिए ऑब्जर्वेशन में भी ले रहे थे उसको। हम लोग को वैक्सीन के बाद आधे घंटे का ऑब्जर्वेशन भी लिया गया था कि अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वहाँ पे वो सॉर्ट आउट हो रहा था, ऐसा कुछ नहीं था।
अच्छा, जो अब अगली डोज होगी 28 दिनों के बाद जो अगली डोज लगती है, उस टाइम पे भी आपको कुछ बताया गया है कि पूरा ध्यान रखना है या आपसे कोई फीडबैक उस टाइम पे लिया जाएगा कि पूरे टाइम पे कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई, ऐसा कुछ भी हो सकता है?
जी जी। जी। जी जी। हाँ मे भी हो सकता है। वैसे फीडबैक हम लोगों का लिया गया था, ऑनलाइन आया था वहाँ से, मैं, मंत्रालय से कि फीडबैक लिया गया था। उस वक्त तो हम लोग का फीडबैक लिया गया था कि मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। वैसे डरना नहीं चाहिए सबको आगे बढ़ के, जब अभी तो हम हेल्थ वर्कर्स को लग रहा है, लेकिन जब आम जनता को लगे तो उनको डरना नहीं चाहिए, आगे बढ़ के इंजेक्ट मतलब वैक्सीनेशन करवाना चाहिए, उसमें डरने की कोई वो नहीं है।
हाँ, थोड़ा डर लोगों में है।
जैसे आम लग जी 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 जी।
जी, ये बात सही है कि बिल्कुल डरना नहीं चाहिए, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। तो यही संदेश देंगी आप लोगों को कि लोग ना डरें?
जी। नहीं, बिल्कुल डरने की कोई ज़रूरत नहीं। कोई भी क्वेरी हो या कुछ हो तो बताएँ अपने जो भी, अब जब आएँगे तो उनको वैसे भी क्वेरी दूर करी जाएगी और डरने की कोई ज़रूरत नहीं। हम लोग इस जंग से जीतने की बारी है ना, जब हम लड़ाई लड़ते तो बहुत लोग वो कितने हमारे अपने खोए हम लोगों ने। तो अब हमारी जंग की जीत तो हमारे जीतने का टाइम है तो किसी को डरने की ज़रूरत नहीं। आगे बढ़ के हर व्यक्ति जितना भी है, आम जनता को जब लगना शुरू हो तो आराम से लगवाएँ सब लोग वैक्सीनेशन, कोई डरने की बात नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया राजश्री और Aaj Tak Radio की पूरी टीम की तरफ से बधाई। अब वक्त हो चला है आज के Corona Coverage को यहीं विराम देने का। आपको आज का कवरेज कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। कोई सलाह सुझाव हो तो लिख भेजिए हमारे ईमेल पते पर radio at the rate Aaj Tak dot com. कल फिर मिलेंगे। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए और सुनते रहिए Aaj Tak Radio.